मेरपुर नाम के शहर में तेजस अपनी पत्नी नीरू के साथ रहता था पत्ती पत्ती दोनों ही नौकरी करती थे एक दिन तेजस गाव अपनी मा की पास फोन करता है हलो, प्रणाम मा, जी ते रहो मा, तुम दादी बनने वाली हो अरे वा, ठीक है बेटा, मैं कल ही आती हूँ जब मा जी शहर पहुँची, तो बेटे बहुने बहुत अच्छे से स्वागत किया लीजिये मा जी, चाय अरे, गर्मा गरम पकोड़े ले आओ मा के लिए निरु रसोई में गई, और दो मिनिट में ही पकोड़े ले आई जी, ये लीजिये बहु, जाद से बनाए है क्या, अभी तो रसोई में गई थी यमी मा जी, शीला रसोई में पकोड़े तल रही है, मैं बस लेकर आई ये भगवान, मेरा धरम ब्रश्ट कर दिया तुने, अब तो गंगा जल से शुद्धी करण करना होगा दूसरे दिन मा जी, मैंने नाश्ता बना दिया है, ओफिस जा रही हूँ पर अभी तो घर का सारा काम पड़ा है शिला आती ही होगी, जाड़ू, पोचा, बरतन, कपड़े, वो सब कर लेगी हमारे जमाने में घर का सारा काम हम ही करते थे जी मा जी, आप बहुत होश्यार है, मैं घर अफिस दोनों नहीं समाल पाती तो जरूरत क्या है घर से बाहर जाकर चाकरी करने की वैसे भी, घर का काम खुद करने से घर में बरकत आती है, समझी पर मा जी, पर वर कुछ नहीं, इस महिने की पगार मिले, फिर आप ही सबंद रात को नीरू तेजस से कहती है सुनिए जी, मा जी बोल रही थी कि मैं नौकरी छोड़ दू वैसे जी की तो है, अभी तुम्हें आराम की जरूरत है फिर भी आराम कहा, शीला को छोड़ाने के लिए बोल रही थी तो अब 24 गंटे में इतना काम तो करी सकती हो पर जौब पसंद है मुझे, घर पर मन नहीं लगेगा अगले दिन जब दोनों आफिस के लिए निकल रहे थे मेरी तो कोई किमत ही नहीं है इस घर में माजी, आजकल महगाई बहुत है, रहन सेहन भी बदल गया है दोनों नौकरी करते हैं, तभी चीक रहता है अच्छा, तु कहना क्या चाती है, मेरा बेटा तुझे बिठा के खिला नहीं सकता तु ही इस घर का खर्च चला रही है, है नहीं माजी, मेरा वो मतलब नहीं था मतलब खूब समझती हूँ, ये बाल धूप में सफेद नहीं किये मैंने अब तो ये रोज का काम हो गया था, तेजस भी रोज की चिक चिक से परिशान हो गया था एक दिन उसनी कहा, निरू, वैसे भी तुम्हें मैटनेटी लीव मिलने वाली है, तो अभी से ही छुट्टी ले लो पर, पर क्या, मेरी सेलरी अच्छी खासी है हाखे, निरू ने रिजाइन कर दिया, जब बच्चा हुआ, तो घर में सब बहुत खुश हुए कुछ दिनों बाद, तीजस फाइल देख रहा था क्या हुआ तीजस, कुछ परिशान लग रहे हो हाँ, वो, हमारी जितनी सेविंग्स थी, वो तो हॉस्पिचल में और छटी के फंक्शन में खत्म हो गई है, निरू और अभी वैसे मंदी चल रही है, तो मैं बोल रही थी, कल मुणना को हैपिटाइटिस का ठीका लगवाना है निरू क्या पोस्पोन नहीं कर सकते, नहीं जी, बिल्कुल नहीं अब तेजस को समझ में आ रहा था, कि उससे गलती हुई है, पैसों की कमी का असर घर के माहूल पर भी पढ़ रहा था अगले दिन बेटा, मेरा चेश्मा और ये दवाईया ले आना पर चातीती हुए माजी ने कहा जी तेजस, मुणना के लिए दूद का जिपा और डाइपर भी ले आना, और ये किराने के सामान की लिस्ट है, इसे भी लाना है तेजस गुस्से में लिस्ट मरोड कर फेखता है और चिलाता है पैसे क्या पेड़ पर रुखते हैं, ये ले आना, वो ले आना अरे, पर ये जरूरत का सामानी है वो गुस्से में बिना कुछ कहे ऑफिस चला गया अरे, अरे, लांच तो ले चाहिए नीरू दौड कर डिबबा पकड़ाती है एक दिन खाना खाने के बाद नीरू, अब तो मुन्ना कुछ बड़ा हो गया तो? अब तुम वापिस जॉइन कर लो ना, जॉब पर इस रिसेशन में जॉब मिलना बहुत मुश्किल है ट्राइ तो करो फिर मुन्ना माजी है ना, और एक फूल टाइम मेट भी लगा लेंगे पर माजी उन्हें तो पसंद नहीं तब ही माजी वहां आ जाती है और प्यार से नीरू के सर पर हाथ फैरते हुए बूलती है अब मेरी समझ में आ गया बहु पहले के और अपके समय में अंतर है तुम काम शुरू करो मुन्ना की जिम्मेदारी मेरी मेरी प्यारी माजी ये कहकर निरून की गले लग गई शिक्षा, परिवर्तन संसार का नियम है हमें भी समय के साथ चलना चाहिए शुम के समय के समय वे ये जिड़िक में अंतर है